नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, संतान की इच्छा रखने वाले लोगों को देवी के चौथे स्वरूप maa kushmanda की पूजा जरूर करनी चाहिए। देवी का यह स्वरूप देवी पार्वती के विवाह से लेकर भगवान कार्तिकेय को संतान के स्वरूप में प्राप्त करने तक का है। देवी जी का यह स्वरूप हमेशा मुस्कुराता रहता है। ऐसा कहा जाता है कि देवी जी की मुस्कुराहट से ही इस सृष्टि की रचना हुई थी। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से नवरात्र के चौथे दिन माता के जिस स्वरूप की पूजा होती है उसकी पूजा की विधि, मंत्र, कौन सा भोग लगाएं और कौन से वस्त्र पहनकर माँ की पूजा करें, इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो नवरात्रि के चौथे दिन देवी के कुष्मांडा स्वरूप की पूजा की जाती है। यह देवी जी का चौथा स्वरूप है। देवी जी के इस स्वरूप का संबंध सूर्य से है। अगर आप नवरात्रि के चौथे दिन देवी कुष्मांडा की पूजा करते हैं तो आपको कुंडली में अगर सूर्य ग्रह से मिलने वाली पीड़ाएं लिखी है तो वह दूर हो जाएगी। इतना ही नहीं, देवी कुष्मांडा की पूजा करने से समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। देवी कुष्मांडा की आराधना से आपकी आर्थिक परेशानियां भी दूर हो जाएगी। अगर आप देवी जी के इस चौथे स्वरूप की आराधना करती हैं तो आपको या आपके परिवार में किसी को यदि कोई जटिल रोग है तो वह दूर हो जाता है। देवी के इस रूप की कृपा से निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि और मानसिक शक्ति अच्छी रहती है। माँ को भोग लगाने की बात करें तो अगर आप नवरात्रि के चौथे दिन देवी कुष्मांडा को मालपुआ का भोग लगाती हैं और फिर उस प्रसाद को बच्चों में वितरित करती हैं तो आपको पुण्य प्राप्त होता है। वहीं देवी प्रसन्न होकर आपको इस पुण्य का फल भी देती हैं। अगर रंग की बात करें तो आदि शक्ति के नाम से जाने जाने वाली maa kushmanda को श्रृंगार लाल रंग से किया जाता है। भक्तों को इस दिन नारंगी रंग का पोशाक धारण करना चाहिए। ये तो मैंने भोग और रंग के बारे में बताया। अब अगर फूल की बात करें तो माँ को लाल फूल बेहद प्रिय है। इसमें आप गुड़हल या गुलाब का फूल चढ़ा सकती हैं। पूजा में माँ को लाल रंग का पुष्प, गुड़हल या गुलाब, सिंदूर, धूप, गंध, अक्षत आदि अर्पित करें। सफ़ेद कुम्हड़े की बलि माता को अर्पित करें। इसके बाद देवी को दही और हलवा का भी भोग लगाया जा सकता है। माता की विधि विधान से पूजा करने के बाद आप दुर्गा चालीसा और माँ दुर्गा की आरती जरूर करें। माँ का मंत्र क्या है वो मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप ध्यान से उसे पढ़ लेंगे।
पूजा करने के बाद आप maa kushmanda के समक्ष अपनी मनोकामना प्रकट कर दें और पूजा के दौरान हुई कमियों के लिए क्षमा प्रार्थना अवश्य करें। तो दोस्तों, ये मैंने नवरात्र के चौथे दिन की पूजन की विधि, प्रिय माँ का प्रिय भोग, माँ का प्रिय रंग, मंत्र, सब कुछ डिटेल से बताया। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।